जाए ये साना विंदावन से पत्र आया है महाराज विंती की गई है कि इसे आपके सामने पढ़ा जाए पढ़ा चीक रखरो महाराज कंस पुजा के लिए आपको एक पोटी कमल पुस्पो की आवस सकता थी विंदावन वासियों की ओर से मैं आपको तीन कोटी पुस्पो की भेड भेज रहे हूँ कृप्या अतरिक पुस्पो को अपनी गोप प्रजा की विनम्रस रद्धानजली समझ कर स्वीकार करो महाराज आपको ये जानकर प्रसन्नता होगी कि जैसे ही मेरा पूत्र क्रिश्न कालिया नाग के सामने पहुचों वो महा भयंकर नाग भी आपके भैसे काप उठां और स्वयम ही जे सभी पुस्प हमारे द्वार पे पहुचागों यदि आपको अब भी आवस सकता हो तो और भी पुस्पों का प्रभंदगिया जा सकतो है आपका विनित गोप राज नंद हमारा संगर्ष अभी समाप्त नहीं हुआ है विश्णु अव्तार यश्वमति मय्या का नंदलाला पत्र में लिखा है महाराज उसे इसी नाम से बुलाया जाना प्रिय है जैसे आपने कहीं वैसे करो हमने कंज के राजभवन को पुष्प से भर दियो है मुझे तो ऐसे लग रही हुए इतने पुष्प देखे कंज को चक्कर आ जाएंगे आपका पत्र पढ़के उसे जे समझ में आगा होगो कि विंदावन वासियों से उलिजना ठीक नहां उसके लिए वैसे हुआ श्रीक्रिश्न हमारी रक्षा करने के लिए है ना तूर्या सोने वालो है अमें अब घर चलनो चाहिए मुझे बट थकान लग रही है नंदराज हां मैं भी बहुत थक्गी हूं नंदराज कमल कुष्प को गारी मिलादकर मत्रा पहुचाने में अब हम भी बहुत थक्ग गये हैं तो आप थब लोग रात्री को यहां रुकना जाते हैं वैसे सुजाओ तो अच्छा है नंदराज अब कालिया नाप के स्थान से जाने के बाद प्रकुरती कितनी खेल उठी है क्यों दसोदा जी कि काना भगवान नारायन का अवतार है किसी को कोई अंतर ही ना पढ़ रहो है तो फेर मेरा मन क्यों अटको है अभी तक क्यों बार बार में इस तुगधा में पढ़ जाती हूं कि काना को एक वक्त के जैसे देखो या मैया की जैसे ऐसा इसलिए है मैया क्योंकि ना तो आप कि फक्ति में कोई कमी है और नहीं ममता में तो पे ठीक है आज हम यही रात पिताएंगे तब लोग विस्तराम करिये यह जे हुन्याबाद जे हुन्याबाद रात बनने बेविट क्यों हो रे वशंता स्रीनारायन का उतार काना फेना हुमारे साथ लगता है कोई मय्या को बूल नहीं नहीं देगा कि मैं नाराण का अप्तार हूँ तुम्हें पूर्ण विश्वास है ना कुप्तिचर इस समकच उसी बालक ने किया है उसी ने कालिय को पराजित करके यहां से दूर भेज दिया है मैंने अपनी आँखों से देखा है महराज और वरिंदा वन के सभी वासी इस समय वन में विश्राम कर रहे हैं यह सूचन पक्की है वो सब पूरी रात वन में ही बिताएंगे महराज मेरी रातों की नीद छीन कर वो वन में आनंद कर रहे हैं तिंतु मैं उनके इसी आनंद को मृत्तियों के करुन रूतन में बतलतूंका उनके चारों और प्रकाश होगा सूर की चमक जैसा आखें चौंद्या देने वाला प्रकाश तो फिर भी यह रात उनके लिए सबसे अधिक काली होगी क्योंकि मैं इस पूर्णेमा की रात को कि अमावस्य की रात बना दूका कभी न समाप्थ होने वाली अमावस्य है अधिक भापी देखो वंदी वी प्रसाद के लिए जे केले लाई हमों अधिका तो इसमें से पके केले काना के लिए चुन लेटियों पर वो तो नारायन का अफ्तार है उसके लिए भल कैसे चुनूम है जो उसके हाथ में आएगो अपने आप ही मीठा हो जाएगो भापी क्या होगा रुख्यों गई कचो ना दिखा काना तो जो भूख लगी आयोगी ना मैया खिलाओ ना अच्छा ले मैया के वैवार में बदलाओ आ रहा है काना बंसी काका हम सबको बन में आग जलाना सिकारो है ताकि भयानक पशु को दूर करा जा सके मैया जाओ मैया अगनी चलाने जाओ हाँ जाओ मैया तो छुपचाप जान देर ही है पहले जैसे चिद्धा भी नहीं करी है अब लल्ला सुन अगनी के साथ खेलियों मति और सुरक्षित दूरी बना के रख्यों समझाए जाओ घज्ड सुन वपवद एनसे साथ किन अदक्षित अगनना के बत्सक्रावन पन्ताव और सुन रख्यों टूश्च नूजू एमाव मेंगार एमđ फृश्टा रप टुँड़ा एमाव एमावा है एमाविक भाव एमावा एमावा हैं। कर सकतन झालाई जाए ओधी है 3 2 4 5 5 6 3 5 6 4 5 प्रणाम महराज महराज गंस इस कारागार से मुक्त करवाने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद बताईए इस उपकार का रिड़ कैसे चुकाऊ बस वही करो दावानल जो तुमें सबसे अधिक प्रिया है अपने नाम को स्वयम सार्थक करो जला दो पूरे वरिंदावन को जला दो टीट बश्यू बक्षी बनसपतियां ब्रिक्ष यहां तक के मानव भी कोई भी जीवत प्राणी जीवत नहीं बचना चाहिए जला दो सबको सबको आपकी आज्या ही मेरी इच्छा है और आपकी इच्छा ही मेरी आज्या तुम समने देखो एजे अधिक कटी ना आई है दो पत्थर हाथ में पकड़ने अईसे रगड़नों है चिंगारी निकलेगी घास फूस अगनी पकलेगी पर भग से जल जाएगो लो करो लो सुबन? ले काना तू भी प्रियास करके देख ले पर जित्ता सरन जे कह रहे थे उत्ता सरन लाहे अगनी जलाना जे तो स्री नारायन का अफ्तार है संसार की सारी अगनी इसके नियंत्रन में है तो फेर एक चिंगारी उत्पन करना कौन सी बड़ी बात है ऐसे तो महिया मुझे दीरे दीरे अपना ललना मानना ही भूल जाएगी यह उच्चत नहीं है अब मुझे ही कुछ करना होगा काना ऐसे मत करो लग जाएगी काना समाल के जान का है ने रोग कालिया नाक का हलाहल जैसा विस जिसका कच्छो न विगार पाई कि जिस आधारन सी अगनी उसे हाने कैसे पहुझा पाईगी मेरी ममता बार बार चिंता करने पर विवस कर देती है मुझे भूल जाते हूं मैं कि छे तो स्री नारायन का अवतार है यही तो मैं चाहता हूं मैया ओ मैया काना काना देखा देखा का लगी हां बोला थाना अगनी से दूर रहने दिखा कि जले का चिन्न ना है कि मेरे साथ खेल खेल रहा है जे इससे पतो है कि इसकी पुकार सुनते ही मैया ऐसे दोड़ी चली आई कि कि मुझे नटखट पना बंद कर काना कि मुझे आई कि आःमा बंद कर कि आई कि आई कि आई आपको तु पता था ना काना के बारे में वो यसोदा काना ने मुझसे बचन दिया था नाना मैं आपको ताना ना तेरी मैं तो बस जह सोच रहे थी कि आप अपने आपको कैसे समझा बाते हो कि जह जानते हुए भी कि स्री नारायन का अवतार है आप उसके साथ समाने विवाहर क्या से करते हो क्योंकि मैं भी अपने लेल्ला के साथ समाने विवाहर ही करना चाहते हूं उसे वैसे ही देखना चाहते हूं उसके साथ लाड करना चाहते हूं उसके साथ लाड करना चाहते ह तो मुझे बार बार उसमें मेरे प्रभू देखने लगते हैं मेरे साथ भी ऐसा ही हुटो है शुटर पर जब मैं यह स्वीकार कर लेता हूँ कि यह हमारा लल्ला है तो मैं भूल जाता हूँ कि यह स्री नारेन का अफतार भी उसके बाद संसारिक माया मुझे अपने अंदर जगड ली थी यह सुदा तुम्हारे साथ भी कछो ऐसा ही हुख संसार की मोह माया तो मैं खुद में जगड लेगी और तुम जब भूल जाओगी कि वह भागवान का अफतार सच्ची कहूं तो महिया की ममता के आगे कोई भी माया ना टिक सकती सबसे बड़ी होती है एक महिया की ममता पर भक्ति का भाव भी कमप्रबल ना होतो है जी मेरे रिते में ममता और भक्ति के बीच युद्ध चल रहो है उजह ना पता कौन सा भाव जीते को और कौन सा हरे को कि इसका अर्थ है कि मुझे कुछ भी ऐसा करने से फ्रेम को रोकना होगो जिसे मैया के मन में वक्ति का भाव प्रभल होकर एंसा से जीत जाए तो फिर ज्यान रखना का ना तब सब के सामने कोई लीला मत कर देना तुम वो देखो वो वहाँ बैठे हैं सब कोने में किसी भी कोने में क्यों न चिपा हो आज तो जलेगा पूरा व्रिंदावन ही मुझे फैला दो यहां और फिर जाओ महाराज गंस को सूचना दो कि उनका कारी हो गया है महाराज का अदेश्त मरण है ना व्रिंदावन का कोई भी आद्में आज जीवित नहीं रहना चाहिए अगनी को जलाना मत सिखाओ चाओ मुझे अपना कारिय करने दो कि अगर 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 नारायन नारायन हरे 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 जीवित नारायन नारायन हरे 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 हर दावानल और दाथ बनके अगनी अब दा करोगा दू वे चो मेर दाव क्या क्या सबके सामने असे कच्छू ना करूंगा जो लीला लगे पर सबके दुर्ष्टी से छुपकर तो कच्छू कडना होगा दाव इस तो पाले की दावानल पूरविन्दा बनको लील जाए पर काना करनेते वालो है मैया बाद थांको उसु लादो ना आजा लोरी काओ ना मैया सब जद आके बन करो मैया लोरी सुना रही है तो ये है तुमारी युजना प्रभू शिगरी कुछ कीजे अन्यत पूरा बन ही जल जाएगा मेरी सहायता कीजे प्रभू आज कोई नहीं रोक सकता मुझे आज इस वन का एक एक दिन का जला डालूँगा मुझे बुर गई दावा नल मैं तुम्हें ऐसा खड़ने की आज्या नहीं दूँगा आज कोई दूँगा मैया की नीन्ने व्यवदान पहुच रहा है मुझे छिक्रता करने होगी कुछ ही संय पहले बूचते में चिंगारी से खबरा गया था अब इतने विसाल दावा नन को निगन गया है पिरसे करवड करती का नाने समझाया था वो लीला मत करना तुमारे समस्या और बढ़ जाएगी अब क्या करू दाओ जब जब मैं इसे अपने लल्ला के रोप में देखने का प्रयास करती हूँ मुझे प्रभु दिखते हैं कैसे कैसे समझाओ अपने आपको मैया मुझे पतो आपने का था रगनी के साथ मत्ती खेलना पर अगभी फैल रही थी मुझे कचुगा कचुतो करना ही था मैया क्यों प्रभु क्यों चीन रहे हो एक मैया से उसके मंता मैं आपकी भागतावास से हूँ पर उसके साथ साथ आपकी मैया भी बने रहना चाहते हूँ आपको एक मैया बनकर दुलार ना चाहते हूँ फटकार ना चाहते हूँ डाटना चाहते हूँ तो फिर डाटो ना मैया फटकार लगाओ मुझे डंडे दो कैसे काना तुझे देखते ही मुझे अपने भगवान दिखाई देने लगते हैं मेरे मन में तेरे प्रतिय भक्ति के भाव जाग रहे हैं मैया, पैसा मत्ती करो ना देखो, मैं वोही कानाओ जिसा प्लोरी सुना के सुलाती थी वोही कानाओ जिसा अपने हतों से माखन खिलाती थी मैं पूई कान आओ महिया, जो भूल करता था, तो आपकी दंड भी खाता था, और आपकी दंड भी बाता था महिया, एक बार मेरी और देगो तो सही, अब पूई कान आओ जो आपकी पूच बनके, पूरे विंदावन में गूंगता था, तेसे चड़ना बोलना, सब सिखाया आपने पहले मेरा सत्य जाने भी न, आप मुझे अपने रल्ला की तरह बिभार करती थी, अब मेरा सत्य जानने के बाद भी, अपने रल्ला के तरह ही मुझे अपना न होगो, कि मैं तो वही हूँ, आपका काना इत्ता प्यार करतो है तू मुझसे जब मैं तेरे भीतर भगवान का रूप देखती हूँ तो मैं भेवीत हो जाती हूँ का नहाँ जे सोचके कि तू तू मुझे छोड़ के तू ना चला जाएगा कई गया भी तो सदेव आपकी हैजय में ही रहूंगा वही तो है मेरा असली निमास माता ओ माता तू ही सारे जग के है विधाता प्रेम है तेरा ऐसा निराला विवश हो कर आए जग पाला यशो मती मैया के नंदि लाला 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 कर दो कर दो लल्ला विगरता कर घर पहुचकर जाड़ भुहारी भी करनी है का होगा ये सब हैर क्यों गए ये सब क्या होगा कली तो हम इस छेत्र के सुन्दर्था की प्रसंसा कर रहे थे ना और आज कछो बचो है तो बस जिंगारियां भास्म का ढेर और विनास का द्रस्य जिंदा क्यों करती हो भावी जिसने इस वन को हम सब को जनने से पचायो है वहीं से फिर से हराधरा कर देगो नंदराज इस से मैं घर जाना सुरक्षित होगो पुरो मर्ग जल गयो है इन सुलक्ती चिंगरियों का ताप किसी बाला के अव्रिदे के पाव में लगगो तो चन्ता के कोई बात नहीं है बाबा हम सब मैर्शिक गर के आश्रूम में जा सकते हैं मा सारी ववास्ता हो जाएगी पुयासद एक दूर भी नहीं है मुझे लगतो है कि हम सब को इसी गर क्या आस्रम जानों चाहिए वहाँ चल कर कुछ समय उनकी सेवा करेंगे और जैसे ही अगनी सांथ हो जाएगी और वेंदावन जाने को मार्क सुरक्सित हो जाएगो हम सब वापस लौट चलेंगे अच्छा मुचा है वही माची घर जिन्होंने मेरा नापकरन करा था अच्छा मुचा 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 जाएगो अच्छा मुचा मुचा जाएगो अच्छा मुचा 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 जाएगो आज से तुम्हें सारा संसार जिस नाम से पहचानेगा वो नाम है। कृष्ण वो नाम है। क्रिष्ण, वो नाम, वो नाम, क्रिष्ण, क्रिष्ण. प्रणाम रसीवर. रसीवर, आपका स्वास ठीक तो है, ना? महरेशी को सम्भालो काना, ये तो इस राक्स्टाम मैं आप कर देंगे तुम्हें. और तब छोटी बाको, तुम्हारे भगवान होने की समनते स्लिशा आजाएगी. भगतों को भगवान के दर्शन मिलते हैं. मुझे तो साक्षात भगवान ही मिल गए. इस समयमा भगवान नहीं, बस आपका सिश्ची और शिवर स्मरण रखिया है. भगवान अपने भक्त के खर नहीं आए. आज एक पूत्र अपनी मईया के साथ एक महरशी के आश्रम आया है. देखो तु इसे, ऐसे रिदे से लग रहो है, जैसे कित्ते अच्छे से जानता हूँ. जानता हूँ मैया, बाबा ने कित्ती बार पताया हो इनके बारे में, कि कैसे मेरा नाम करन करा था, इसलिए तो इतने विशेश है ये मेरे लिए. अच्छा ही है कि ये सोधाजे भूल रही है, कि इसका लल्ला स्वायम स्री नारायन दवतार, आप सभी का यहां आना, बहुत ही प्रसनता की बात है, आप आए हैं अपनी इच्छा से, फरन्तु मेरी इच्छा के बिना जा नहीं पाएंगे. आपके साथ हमें बिताने हैं, मर्शी, इसकी शिग्रया से जाएंगी बिना. लगता है काना के मस्तिस में कोई योचना है, कोई फिर से कोई लीला तो नहीं करने वाला ये? कि लुए कुए प्रेंगे वाला ये इच्छा के लाएंगे. कि आप देगा नुपने दाओको नी बताओगी खॉंसी बात दाओ थाक चुजू क्यों तो कोई विससे जोजना बनाया हो क्या मैं को युशेश जोशना कभी नी बतानता दाओ शुहना होता है वो अपने पुशाता है परसे दाओ योजना बनाओ भी क्यो आज को चुशेश पुरी ना है अच्छा तो मेरा जनम दिर इसके लिए भी शेज अफसर नहीं है या फिर इसस मरड़ी नहीं है कि आज मेरा जनम दिन है ओहो काना कितनी नूर फिक दी अब जाके लेखे आने पड़ी गी बल्राम वहाँ खड़े क्या आओ आओ घिल्ली लेके आते हैं चलो भी अब मेरी बारी है ने ने अब मैं खेलूंगा क्या हुआ दाओ क्या देख रियो ऐसा लगा कि जैस्सो कोई था या वहना दाओ कोई ना कोई दे जीव जन्तु हो गाई छोड़ो ना अब आपी बारी माल गिल्ली बर लगागे हाँ हाँ मल राम को खेलने दो अभी अभी आया ना क्यू़ो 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 यहीं हत्या की थी ना उसने मेरे भाई बकासुर की और वो सारे बालक बड़े चाउ से देख रहे थे प्रशंसा कर रहे थे उस मायावी की मेरी बहन पूतना के हाथों से तो पच गए किन्तु अब मेरे क्रोज से मेरे भीतर दहकती प्रदिशोद की अगनी से अब ना तो वो बालक बचेंगे और ना ही वो विश्णु आवतार और भूलना मत महाराज ने क्या कहा था सीधे सीधे उस मायावी के सामना नहीं करना है तुम्हें वो बालक बहुत चतुर है पर है तो एक बालक ही और एक नन्ना सा बालक क्या हानी पहुचाएगा मुझ जैसे महाविशाल वहाशक्ति शालिय अगासुर को पता नहीं तेरी मैया क्या क्या सोच रही हो निवा के समय एक दुसरे को बचन दिया था कभी भी एक दुसरे से कच्छो ना चुपाएंगे पर मैंने कित्ते वर सो तक तेरे दिव्य होने की बाद उससरे चुपाई कानव, तुम नहीं तो कही थी, कि मैं तुम्हारा सत्थ्य, तुम्हारी मैया को ना बताऊ फिर तुमने स्वयम ही, उन्हें अपने सत्थ्य के बारे में क्यों बताया राय सब्सक्सथ्ष्यारी मुफाजे